गुड मॉर्निंग फोर्थ क्लास हमने चैप्टर नंबर सिक्स स्टार्ट किया हुआ है Division. आज हम एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट वन करेंगे। सिक्स पॉइंट वन का हमने क्वेश्चन नंबर वन किया था। I hope आपको समझ आया होगा। आज हम क्वेश्चन नंबर टू और थ्री करेंगे। मैंने आपको कल प्रॉपर्टीज समझाई थी कुछ, उसकी हेल्प से आज हम फिल इन द ब्लैंक्स करेंगे, ठीक है? मैंने आपको कल बताया था, अगर हम किसी नंबर को वन से डिवाइड करते हैं, ये Division का साइन है, डिवाइड का, अगर हम किसी नंबर को वन से डिवाइड करते हैं तो वो नंबर खुद से ही हमारा आंसर आ जाता है। कल मैंने आपको यही समझाया था। तो अगर 94 को हम वन से डिवाइड करेंगे तो आंसर क्या होगा? 94। तभी मैंने आपको कहा था केयरफुली सुनो और उसको बार बार रिवाइज करो ताकि आपके आंसर्स अच्छे से निकल पाएँ, आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। सेकेंड वन इज 85 को अगर 85 से डिवाइड करेंगे, मैंने कल आपको समझाया था अगर एक गिवन नंबर को उसी नंबर से, उसी सेम नंबर से हम डिवाइड कर दें तो आंसर क्या आता है? वन। अगर हम एक नंबर को उसी सेम नंबर से डिवाइड कर देते हैं तो आंसर क्या आएगा? वन। ज़ीरो को डिवाइड करें किसी नंबर से तो आंसर क्या आएगा? ज़ीरो। ज़ीरो को किसी भी नंबर से डिवाइड करोगे तो आंसर क्या आएगा? ज़ीरो। अगर किसी नंबर को ज़ीरो से डिवाइड करोगे तो आंसर होगा नॉट डिफाइंड। क्या होगा? Not defined. जो कल मैंने आपको प्रॉपर्टीज समझाई थी उसको केयरफुली दोबारा सुनना, अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो पूछ लेना, उसकी ही हेल्प से आप फिल इन द ब्लैंक्स कर पाओगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, वैसे मैंने इस तरह के क्वेश्चन आपको करा दिए हैं क्वेश्चन नंबर वन में, फिर भी मैं आपको क्वेश्चन नंबर थर्ड दोबारा से करा रही हूँ ता, ताकि आपको और अच्छे से समझ आ जाए। Find the quotient and the remainder. First of all आपको मैं दोबारा से रिवाइज कराती हूँ कि क्वोशिएंट एंड रिमाइंडर क्या होता है। क्वोशिएंट हमारा क्या होता है? आंसर, और रिमाइंडर क्या होता है? जो एंड में बचता है, ठीक है। हमने 80 डिवाइड 10, ठीक है, हमने 80 को डिवाइड करना है 10 से, ठीक है। देखो 10 के टेबल में 80 कहाँ आता है? आता है 10 एट ज़ा एट्टी, टेन एट ज़ा एट्टी, ठीक है। मैंने आपको ये भी बताया था Division एक रिपीटेड सब्ट्रैक्शन होती है, ठीक है। जी, और ज़ीरो में से ज़ीरो सब्ट्रैक्ट करोगे क्या आएगा? ज़ीरो। एट में से एट सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या आएगा? ज़ीरो। बेटा अब आपको फिर से मैं रिमाइंड कराती हूँ, ध्यान से सुनना, तभी आप वेरिफिकेशन कर पाओगे। ये हमारा क्या होता है? डिवाइजर। ये क्या होता है? जिससे डिवाइड करते हो वो होता है डिवाइजर, जिसको डिवाइड करते हो वो होता है डिविडेंड। क्या होता है वो? डिविडेंड। जो आंसर आता है वो होता है क्वोशिएंट।
जो एंड में बचता है, लेफ्ट ओवर होता है, उसको कहते हैं रिमाइंडर। ये है हमारा रिमाइंडर। मैंने तो सिर्फ आपको रिवीजन के लिए ये समझाया है, बट आपको तो क्वेश्चन में फाइंड करना है ओनली क्वोशेंट एंड रिमाइंडर। क्या फाइंड करना है? Quotient and remainder, quotient and remainder. बेटा अब आपको पता लग गया होगा क्वोशेंट यहाँ क्या है, एट, और रिमाइंडर क्या है आपका, ज़ीरो। केयरफुली वॉच करना, कोई प्रॉब्लम आती है पूछ लेना, लेकिन सम्स की प्रैक्टिस ज़रूर करना, ठीक है। देखो next one is seven hundred eighty four है, ठीक है, उसको सेवन हंड्रेड एट्टी फोर है बेटा, किससे डिवाइड करना है, हंड्रेड से। हंड्रेड के टेबल में सेवन हंड्रेड एटी फोर नहीं आता, तो सेवन हंड्रेड एटी फोर से क्या छोटा है, सेवन हंड्रेड। ये एक तरह से क्या है, रिपीटेड सब्ट्रैक्शन, तो हम इसे छोटा ही लेंगे। फोर में से जीरो सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या आएगा, फोर। एट में से जीरो सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या आएगा, एट। और सेवन में से जीरो, सेवन में से सेवन सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या आएगा, जीरो। अब आप देखो बेटा, ये आपका क्या है, रिमाइंडर। जब आपका रिमाइंडर आपके डिवाइजर से छोटा आ जाए, हंड्रेड के टेबल में एटी फोर पॉसिबल नहीं है, तो ये आपका सम यहीं पे स्टॉप हो जाता है। क्या हो जाता है, यहीं पे स्टॉप हो जाता है। जब आपका डिवाइजर से छोट डिवाइजर से छोटा आ जाए रिमाइंडर, तो आपका सम वहीं स्टॉप हो जाएगा। फिर से मैं आपको रिमाइंड कराती हूँ, ये क्या है, डिवाइजर, ये है डिविडेंड, क्वोशेंट, रिमाइंडर। जिससे आप डिवाइड करते हो वो होता है डिवाइजर, जिसको डिवाइड करते हो वो होता है डिविडेंड, जो आंसर आता है वो होता है क्वोशेंट, एंड में क्या बचता है, रिमाइंडर। आपको यहाँ भी बताना है क्वोशेंट क्या है, क्या है क्वोशेंट, सेवन, रिमाइंडर क्या है, एटी फोर, ठीक है। थर्ड पार्ट, अब eight thousand three hundred twenty को आपको थाउजेंड से डिवाइड करना है।
Eight thousand three hundred twenty को आपको थाउजेंड से क्या करना है? डिवाइड। अब थाउजेंड के टेबल में eight thousand three hundred twenty नहीं आता, तो अब इससे छोटा क्या है? थाउजेंड के टेबल पे को अगर एट से मल्टीप्लाई करोगे तो बेटा आता है एट थाउजेंड। थाउजेंड एट जा एट थाउजेंड, माइनस करोगे क्योंकि Division एक रिपीटेड सब्ट्रैक्शन है। जीरो में से जीरो सब्ट्रैक्ट करोगे जीरो, टू में से जीरो सब्ट्रैक्ट करोगे टू, थ्री में से जीरो सब्ट्रैक्ट करोगे थ्री, लेकिन एट में से एट सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या आएगा? जीरो। अब बेटा ये आपका थ्री हंड्रेड ट्वेंटी और ये है थाउजेंड, मीन्स आपका डिवाइजर ग्रेटर है, डिवाइजर बड़ा है किससे? रिमाइंडर से। थाउजेंड के टेबल पर थ्री हंड्रेड ट्वेंटी तो नहीं आएगा, पॉसिबल नहीं है, तो हमारा सम यहीं पे स्टॉप हो जाएगा। अब हम बता देते हैं क्वोशेंट क्या है, एट और रिमाइंडर थ्री हंड्रेड ट्वेंटी। बेटा अच्छे से केयरफुली वॉच करना, प्रैक्टिस करना, कोई प्रॉब्लम आती है तो पूछ लेना, ठीक है। Thank you, have a nice day.